नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी मित्रों का target with Alok online platform पर। मैं सुधांशु पटेल आज सब लोगों से आज की क्लास में economics का बाजार टॉपिक लेकर प्रस्तुत हो रहा हूं। दोस्तों, चैप्टर के बारे में अगर हम आपसे बातचीत करें तो ये जो चैप्टर है इसके बारे में कम से कम आपको जानकारी होनी चाहिए। और यहां से कभी-कभी अच्छा प्रश्न बना लेता है, जो आपका आयोग होता है वो कभी-कभी अच्छा प्रश्न पूछ लेता है। प्रश्न की नेचर बहुत अच्छी होती है, लेकिन जब आप पढ़े रहेंगे तब, अगर आप इसको नहीं पढ़ेंगे तो प्रश्न आप नहीं कर पाएंगे। तो चलिए हम ज्यादा समय न लेते हुए हम आज के टॉपिक को स्टार्ट करते हैं और टॉपिक का नाम है बाजार। और ऐसा कोई व्यक्ति नहीं होगा पूरी की पूरी क्लास में जो इस शब्द से परिचित ना हो। बहुत सारे लोग बाजार जाते भी होंगे। अब बाजार किसी भी प्रकार का हो सकता है, अनाज का बाजार हो सकता है, सब्जियों का बाजार हो सकता है, फल का बाजार हो सकता है, कपड़ों का Market हो सकता है, शूज का Market हो सकता है, मतलब किसी भी इलेक्ट्रॉनिक्स का Market हो सकता है, किसी भी चीज का Market हो सकता है। और सब लोग कभी ना कभी किसी ना किसी रूप में बाजार के दर्शन करने जरूर गए होंगे, चाहे तो कोई सामान खरीदने के दृष्टिकोण से गए हों या कभी कुछ बेचने के दृष्टिकोण से गए हों। कहने का मतलब अगर हम आपसे बातचीत करें कि बाजार होता क्या है, तो आप अगर इसको एक्सप्लेन करना चाहें तो आप ये कहेंगे कि बाजार एक ऐसा स्थान होता है, एक प्लेस होता है, जहां पर क्या होता है, जहां पर वस्तुओं और सेवाओं का लेन देन होता है, क्रय विक्रय होता है। अब स्वाभाविक सी बात है, यहां पर हमने दो शब्द इस्तेमाल किए हैं, क्रय विक्रय। अब क्रय विक्रय का मतलब क्या है आप समझिए। इस शब्द में एक शब्द जुड़ा हुआ है, मतलब अंतर्निहित है कि लेन देन का आधार क्या होगा, कोई ना कोई मुद्रा होगी, कोई ना कोई मुद्रा होगी। आज की बात हम करें, वर्तमान समय की बातचीत करें, तो वर्तमान समय में क्रय विक्रय का आधार है पैसा, रुपया, मुद्रा। लेकिन क्या यही बाजार का स्वरूप आज के पांच हजार साल, साल पहले था? तो आप कहेंगे कि कुछ परिवर्तन था, आज के जैसा नहीं था। क्या था सिस्टम? बाजार था तब भी, ऐसा नहीं कि बाजार नहीं था। बाजार शब्द ही जुड़ जाएगा जहां पर वस्तुओं और सेवाओं का क्रय विक्रय किया जाता है, उस स्थान को हम बाजार कहते हैं। लेकिन अगर हम उस समय के बारे में बातचीत करें, आज के पांच सात हजार साल पहले की बातचीत करें, तो उस समय जो हमारा क्रय विक्रय का आधार था वो विनिमय प्रणाली थी, बार्टर सिस्टम था, विनिमय प्रणाली थी। अब विनिमय प्रणाली का मतलब क्या था?
विनिमय प्रणाली का मतलब आप समझ लीजिए दोस्तों, विनिमय प्रणाली का मतलब है कि सपोज करिए एक स्थान पर दो व्यक्ति हैं, ए और बी, दो व्यक्ति हैं। ए ने किसी चीज का प्रोडक्शन किया, किसी वस्तु का, सपोज करिए मैं कहता हूं गेहूं का प्रोडक्शन किया, और बी ने सपोज करिए चावल का प्रोडक्शन किया। और बहुत पुरानी बात है, आज के सात आठ हजार साल पहले इतिहास की बातचीत करें तो आप पाषाण काल में चले जाइए, नव पाषाण काल में आ जाइए, मध्य पाषाण काल में आ जाइए, हम इसकी बात कर रहे हैं। ऐसी स्थिति में आप देखिए कि अगर ए व्यक्ति को चावल चाहिए और बी व्यक्ति को गेहूं चाहिए, ध्यान से समझिएगा, ए व्यक्ति को चावल चाहिए और बी व्यक्ति को गेहूं चाहिए, तो ऐसी स्थिति में क्योंकि उस समय कोई आधार नहीं था मुद्रा का कि ए पैसा दे दे, सौ रुपया दे दे, ए ने बी को सौ रुपया दिया, चावल दे दिए बी ने, और बी ने ए को दो सौ रुपया सौ रुपया दिया, ए ने गेहूं दे दिए बी को। तो आज तो बहुत आसान है कि आप कुछ भी नहीं, पैसा रखिए, आप जेब में रुपया रखिए, रुपए की सहायता से आप बार्गेनिंग ट्रेड आप कर लीजिए, व्यापार कर लीजिए। लेकिन पहले का सिस्टम अब क्या है, मतलब प्राचीन व्यवस्था जिसमें क्या ए को चावल और बी को गेहूं चाहिए होता था, तो ऐसी स्थिति में ये दोनों क्या करते थे, एक दूसरे से विनिमय कर लेते थे, विनिमय कर लेते थे, विनिमय कर लेते थे। ठीक कुछ समय तक ये व्यवस्था चली, विनिमय प्रणाली चली, बाजार में विनिमय प्रणाली भी चलती रही, बहुत समय तक चली। कालांतर में कुछ समस्याएं आई और समस्या आने के बाद बहुत सारा मुद्रा में डेवलपमेंट भी हुआ। हालांकि हम मुद्रा नहीं पढ़ रहे हैं, हम पढ़ कौन सा टॉपिक रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं बाजार। तो मुद्रा के बारे में बस अभी इतना जान लीजिए, कोई भी ऐसा साधन जिसकी सहायता से आप वस्तुओं और सेवाओं का क्रय विक्रय करते हैं। अगर एक लाइन में आप लिखना चाहें तो लिख लीजिए मुद्रा क्या होती है, तो आप कहेंगे एक ऐसा साधन जिसकी सहायता से मनी, मनी क्या होता है, कहेंगे कोई भी ऐसा साधन, ऐसा साधन जिसकी सहायता से वस्तुओं और सेवाओं का क्रय विक्रय किया जाता है या वस्तुओं और सेवाओं का लेन देन किया जाता है, लेन देन किया जाता है, मुद्रा कहते हैं, मुद्रा कहते हैं, है ना, मुद्रा हो गया। जैसे हम बातचीत करें तो भारतीय रुपया, भारत की मुद्रा क्या है? तो भारत की मुद्रा का नाम है रुपया। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की, संयुक्त राज्य अमेरिका की मुद्रा का क्या नाम है? तो आप कहेंगे डॉलर। भाई डॉलर ही तो है। जैसे आप जापान की मुद्रा की बातचीत करेंगे, जापान की मुद्रा का क्या नाम है? तो आप कहेंगे जापान की मुद्रा का नाम है येन। चीन की मुद्रा की बातचीत करेंगे, चीन की मुद्रा का क्या नाम है? तो आप कहेंगे रेन मिनबी, रेन मिन भी कहेंगे। ठीक है, चीन के बाद आप यूरोपीय यूनियन की बातचीत करें, यूरोपीय यूनियन की मुद्रा का क्या नाम है? यूरोपीय यूनियन की मुद्रा का नाम है यूनियन, सॉरी यूरो। क्या नाम है? यूरो। इसी तरीके से यूनाइटेड किंगडम की मुद्रा का क्या नाम है? यूनाइटेड किंगडम या इंग्लैंड की मुद्रा का नाम है पाउंड स्टर्लिंग, पाउंड आदि ईटीसी। ठीक है, रूस की मुद्रा का नाम भी लिखना चाहें तो रूस आपका मित्र है, बहुत अच्छा मित्र दोस्त है, तो आप कह सकते हैं इसकी मुद्रा का नाम है रूबल। ठीक है, तो ये कुछ मुद्राएं हैं, ये कुछ मुद्राएं हैं। अब, अब सब मुद्राओं के बारे में कैसे आप याद कर सकते हो? 200 से ज्यादा देश हैं विश्व में, उतनी ही अलग-अलग देशों की अलग-अलग करेंसी आप कैसे याद करेंगे, आप सोचिए। तो मतलब भर का पावर जो न्यूज में रहे उसको एक बार देख लो, बाकी 3 4 5 हैं इनके बारे में कम से कम आपको पता हो। ठीक, तो ये मुद्रा के बारे में इंफॉर्मेशन हो गई। अब हम बाजार पढ़ते हैं। बाजार के बारे में मैं आपको बता चुका हूं कि बाजार क्या होता है। तो बाजार क्या होता है, बाजार क्या होता है भाई? तो आप कहेंगे एक ऐसा स्थान जहां पर, या ऐसा स्थान जहां पर, ऐसा स्थान जहां पर, जहां पर क्रेताओं और विक्रेताओं के द्वारा, क्रेताओं और विक्रेताओं के द्वारा वस्तुओं और सेवाओं का लेन देन किया जाता है। वस्तुओं और सेवाओं का मुद्रा के आधार पर लेन देन किया जाता है। मुद्रा के आधार पर लेन देन किया जाता है, किया जाता है। क्या कहते हैं? बाजार कहते हैं, बाजार कहते हैं। ठीक है, बाजार कहते हैं। तो बहुत अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं, बिल्कुल बाजार कहते हैं। बाजार के कुछ घटक होते हैं, या अगर हम बात, बातचीत करें कि बाजार की विशेषता, तो बाजार की विशेषता इसी से निकल के आएगा, जो डेफिनेशन लिखा है इसी में। तो बाजार में क्या विशेष होता है? तो अगर हम कहें, बातचीत करें आपसे कि बाजार की विशेषता के बारे में, कि बाजार में क्या विशेष होता है, तो भाई बाजार की क्या विशेषता होती है भाई बताओ, किसी को पता हो इंफॉर्मेशन दो थोड़ी सी। तो पहली विशेषता है कि भाई बाजार में कौन होगा? बाजार में क्रेता होगा और विक्रेता होगा। भाई बिना लेनदार देनदार के कैसे सामान का क्रय विक्रय किया जाएगा? क्रेता और विक्रेता होना जरूरी। दूसरा चीज, दूसरी सिंपल सी बात है कि भाई किस चीज का हम लेन देन करेंगे, तो वस्तु और सेवा होनी चाहिए, मतलब वस्तुएं और सेवाएं होनी चाहिए, वस्तुएं और सेवाएं होनी चाहिए। और क्या होना चाहिए? और क्या होना चाहिए? एक लेन देन का आधार भी होना चाहिए। लेन देन का आधार क्या है? लेन देन का आधार है मुद्रा। तो लेन देन का आधार यानी कि मुद्रा भी होनी चाहिए, मुद्रा भी होनी चाहिए। तो ये कुछ विशेष बातें हैं, ठीक है, ये कुछ क्या है, ये विशेष बातें हैं मुद्रा की, बाजार की। अब देखो बाजार कई रूप का होता है। एक भौतिक रूप होता है। <clears throat> भौतिक रूप का मतलब क्या है? भौतिक रूप का मतलब है, आप, आप देखिए कि आपको कोई वस्तु और सेवा खरीदनी है, आप अपने नियरेस्ट Market में चले गए। जैसे बातचीत करें, आप लखनऊ में हैं तो लखनऊ में बहुत स्थानों पर सब्जी की मंडियां लगती होंगी, कपड़ों के Market होते हैं, मतलब अलग-अलग होते हैं, वो भौतिक बाजार होते हैं। और एक और बाजार का स्वरूप है, और दूसरा बाजार का स्वरूप कैसा है, तो आप कहेंगे वर्चुअल है, वर्चुअल। तो भौतिक और आभासी दोनों, आभासी का मतलब क्या है, जैसे आपको कुछ खरीदना है, कपड़ा खरीदना है, आपने फ्लिपकार्ट अमेजन से खरीद लिया, इस तरीके के ढेरों एप्लीकेशंस डेवलप हो चुके हैं। आपको कोई अन्य सामान खरीदनी, मतलब फ्लिप, फ्लिपकार्ट, मीशो, ये सब चीजें मेजॉरिटी में वस्तुएं और सेवाएं उपलब्ध कराती। तो अब बाजार का स्वरूप कैसा हो सकता है, भौतिक भी हो सकता है और आभासी भी हो सकता है। तो आप यहां पर एक लाइन में अगर लिखना चाहें तो लिख लीजिए, बाजार भौतिक और आभासी, बाजार भौतिक और आभासी होता है, भौतिक और आभासी होता है। आभासी का मतलब वर्चुअल, अमेजन, फ्लिपकार्ट, जिसको नहीं समझ में आया आभासी का मतलब क्या होता है, तो आभासी का मतलब इधर लिख लो, जैसे अमेजन, अमेजन, फ्लिपकार्ट, फ्लिपकार्ट, ठीक है, ईटीसी। जिसको लिखना हो ये शॉर्ट में कहीं पर लिख लो अपने पेज में। तो ये तो बाजार हो गया, बाजार की विशेषता होगी, ठीक है। अब हम बाजार के प्रकार के बारे में डिस्कस करेंगे। तो लिखिएगा, हेडिंग करिएगा, बाजार के प्रकार। क्या बाजार बहुत प्रकार का होता है? जी बिल्कुल, बाजार बहुत प्रकार का होता है। बाजार के प्रकार, टाइप्स ऑफ Market.
बाजार के प्रकार, टाइप्स ऑफ Market। अब बाजार के प्रकार में देखें तो बाजार बहुत प्रकार का होता है। एग्जाम्पल के रूप में बातचीत करें तो एक बाजार होता है एकाधिकारी बाजार, मोनोपोली Market, एकाधिकारी बाजार, या हम बातचीत करें इसको क्या कहते हैं, मोनोपोली Market। आपने बहुत सारे जगहों पर इसको पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा है चलिए कोई बात नहीं, आपने नहीं पढ़ा तो हम देख लेते हैं, हम लोग डिस्कस कर लेते हैं इसको। क्या होता है भाई मोनोपोली Market। एग्जाम्पल पहले समझो, एग्जाम्पल अगर स्पष्ट हो गया तो आप बहुत आसानी से इसको क्या कर सकते हो, पढ़ सकते हो। एग्जाम्पल पहले बातचीत करें, एग्जाम्पल जैसे भारतीय रेलवे, भारतीय रेलवे जो है वो मोनोपोली Market का एक एग्जाम्पल है। जैसे भारत में परमाणु ऊर्जा, भारत में परमाणु ऊर्जा जो है, एटॉमिक एनर्जी, वो भी मोनोपोली का एक Market है। दो एग्जाम्पल सफिशिएंट है। अब मतलब समझो, ईटीसी आदि कर लो, मतलब समझना। यहां पर एक शब्द और समझना, जब हम विक्रेता की बात करेंगे, विक्रेता का मतलब सामान को बेचने वाला, तो इसका मतलब है कि हम उत्पादक की बातचीत कर रहे हैं। मतलब ये दोनों बाजार में एक ही शब्द के लिए प्रयोग किए जाएंगे, एक ही व्यक्ति, एक ही विशेष व्यक्ति के लिए प्रयोग किए जाएंगे। समझिएगा, <clears throat> विक्रेता या उत्पादक एक ही होगा, सिनोनिम्स, सिनोनिम्स होंगे। तो हम कहीं अगर विक्रेता कहें तब आप समझिएगा उत्पादक है, और उत्पादक कहें तो उत्पादक या विक्रेता, आप कुछ भी समझिएगा, लेकिन दोनों ही एक ही व्यक्ति माने जाएंगे कि जो व्यक्ति प्रोडक्शन की एक्टिविटी कंडक्ट कर रहा है, उत्पादक है, वही व्यक्ति उसका विक्रय कर रहा है। अब मोनोपोली Market की बात समझिए। मोनोपोली Market हम कहेंगे एक ऐसा बाजार जहां पर, क्या कहेंगे, एक ऐसा बाजार जहां पर, जहां पर केवल एक विक्रेता होता है, केवल एक विक्रेता होता है और क्रेता बहुत सारे होते हैं, ढेर सारे होते हैं। एक ऐसा बाजार जहां पर केवल एक विक्रेता हो और क्रेता बहुत सारे होते हैं, उसे मोनोपोली Market कहते हैं। अब आप समझो, रेलवे की सर्विस प्रोवाइड करने वाला एकमात्र सोल अथॉरिटी कौन है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, भारत सरकार। कंज्यूम करने वाले, चाहे माल परिवहन हो चाहे यात्री परिवहन हो, उसका यूज करने वाले सैकड़ों, हजारों, लाखों, करोड़ों लोग हैं। छोटा मोटा ऑस्ट्रेलिया तो हम रोज ट्रेन में ट्रेवल करा देते हैं हम लोग। हमारे यहाँ छोटा मोटा ऑस्ट्रेलिया अगर हम कहें, ऑस्ट्रेलिया की पॉपुलेशन हमारे यहाँ ट्रेन में ट्रेवल करती रहती है। तो आप समझ लीजिए, कहने का मतलब एक ऐसा बाजार जहां पर, एक ऐसा बाजार जहां पर केवल एक विक्रेता होता है, क्रेता बहुत सारे होते हैं, उसे मोनोपोली Market, एकाधिकारी बाजार कहते हैं। तो लिख लो, इसको भी लिखो, लिखो एक ऐसा बाजार जहां पर, केवल एक विक्रेता होता है। और क्रेता बहुत सारे होते हैं। एक ऐसा बाजार जहां पर केवल एक विक्रेता होता है, क्रेता बहुत सारे होते हैं, एकाधिकारी बाजार कहते हैं, कहते हैं, मोनोपोली Market कहते हैं। अब यहां पर चीज समझना, एक और चीज समझना, अगर प्राइवेट प्लेयर कहीं पर, मतलब निजी व्यक्ति क्या है, मोनोपोली स्थापित कर रहा है। प्राइवेट प्लेयर का मतलब आप समझिए क्या हो सकता है। प्राइवेट प्लेयर का मतलब जैसे मान लीजिए किसी वस्तु के उत्पादन में अडानी साहब मोनोपोली रख लें, किसी वस्तु के उत्पादन में, कोई सेवा प्रदान करने के मामले में अडानी साहब क्या करें, अडानी साहब मोनोपोली धारण कर लें, अकेला व्यक्ति हो जाए। ऐसी स्थिति में आप देखेंगे तो जो व्यक्ति होता है, विशेष निजी व्यक्ति जो होता है, वो प्रॉफिट को अधिकतम करने का काम करता है, प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन करने का प्रयास करता है। ध्यान से समझना, क्योंकि उत्पादक जो होगा, जो हमारे और आपके जैसे लोग होंगे, वो लाभ अधिकतम करना ही चाहेंगे, किसी भी प्रकार से लाभ अधिकतम करना चाहे। वो कम से कम सामान को बेचकर, चूंकि अकेला है Market में पूरा, आप सोचिए, ऐसी कल्पना करिए कि जैसे आपके घर में जो पंखा लगा है, सीलिंग फैन लगाओ, पूरे भारत में सीलिंग फैन प्रोडक्शन करने वाली एकमात्र कंपनी सपोज करिए बजाज हो जाए या फिलिप्स हो जाए, केवल एक कंपनी, दूसरी कंपनी नहीं, केवल एक कंपनी है। अब बजाज हो गई है सपोज करिए, तो बजाज अब सोचिए कि प्राइस क्या रखेगी पंखे की, मैक्सिमम प्राइस, क्योंकि दूसरा अल्टरनेटिव नहीं है Market में। लेकिन Market में बहुत सारी कंपनियां, आपको पता है भाई, बजाज भी है, उषा का भी आता है, ओरिएंट का भी पंखा आता है, है ना, ढेर सारे पंखे Market, फिलिप्स के भी आते हैं, बहुत सारे पंखे आते हैं। तो इसलिए मोनोपोली नहीं है। अगर मोनोपोली होगी तो व्यक्ति मैक्सिमम प्रॉफिट कमाने का प्रयास करेगा कम से कम यूनिट को बेचकर। लेकिन चूंकि सरकार भारत में, भारत की सरकार का स्वरूप क्या है, तो आप कहेंगे कल्याणकारी नेचर है। भारत कैसा देश है, विकासशील है, मिश्रित अर्थव्यवस्था का देश है। चूंकि यहां पर गरीब लोगों की संख्या बहुत अधिक है, बेरोजगारी बहुत अधिक है, इसीलिए सरकार क्या करती है, इसीलिए भारत की सरकार लोगों के कल्याण को ऊपर उठाने के लिए जिन क्षेत्रों में अपनी मोनोपोली रखती है उसमें भी न्यूनतम चार्ज करती है, न्यूनतम पैसा वसूलती है। अब आप सोचिए, जनरल का टिकट कोई खरीदिए, किसी भी ट्रेन का जनरल का टिकट खरीदिए, 200 किलोमीटर की यात्रा करिए या 100-150 किलोमीटर की यात्रा करिए, आपको लिखा मिलेगा टिकट, अगर आप सही से पढ़िए तो टिकट में लिखा मिलेगा भारत की सरकार आपको इस पर 57% का क्या दे रही है, 57% का एक प्रकार से आरक्षण दे रही है, रिजर्वेशन दे रही है, सब्सिडी दे रही है, सब्सिडी, सब्सिडी दे रही, परिदान दे रही। मतलब 100 रुपए की टिकट है तो उसमें 100 रुपए की टिकट है तो मतलब अगर वो फेयर अगर वही देखा जाता, एग्जैक्ट फेयर अगर आपको देना पड़ता बिना सब्सिडी के, तो आप कहते हैं कि वो 150 प्लस की टिकट आपको पड़ती। लेकिन सरकार आपको क्या कर रही, सरकार आपको सब्सिडी प्रोवाइड करती। क्यों प्रोवाइड करती? क्योंकि सरकार का नेचर है वेलफेयर करना, लोगों के लिविंग स्टैंडर्ड को ऊपर उठाना, जीवन स्तर को ऊपर उठाना। तो एक मोनोपोली Market हो गया। मोनोपोली Market का एग्जाम्पल क्या है? भारतीय रेलवे परमाणु ऊर्जा, है ना? ठीक, समझ आ गया? नहीं आया? बताओ भाई, समझ आया कि नहीं? अब देखो यहां पर एक और चीज समझिएगा, अकेला उत्पादक होने का मतलब क्या है, अकेला विक्रेता होने का मतलब क्या है? मतलब वस्तु अलग है दूसरों से, वस्तुएं समरूप नहीं है। अब देखो समरूप वस्तु का एक कॉन्सेप्ट आ गया यहां पर, एक आया समरूप वस्तु का विचार आया। भाई समरूप वस्तु क्या होती? होमोजीनियस कमोडिटी, होमोजीनियस गुड्स क्या होती? समरूप वस्तु का मतलब ऐसी वस्तुएं जो एक दूसरे के स्थान पर क्या की जा सकती हैं, मतलब जो एक जैसे गुण रखती हूं, ऐसी वस्तुएं जो एक जैसे गुण रखती हूं, क्वालिटी। जैसे Market में आप गेहूं लेने जाइए, अब गेहूं देखेंगे, गेहूं को बेचने वाले ढेर सारे लोग होंगे, बहुत सारे लोग होंगे बेचने वाले, बहुत सारे विक्रेता होंगे। और गेहूं का नेचर क्या होगा अब आप देखिए Market में, हो सकता है नाम में परिवर्तन हो, 2 4 5 आपको नाम मिल जाए, लेकिन सब एक ही जैसा दिखेगा, सब एक ही जैसा दिखेगा। तो गेहूं जो होता है वो समरूप में आ जाता है, गेहूं चावल समरूप में आ जाता है। अब चावल कहेंगे कि सर बासमती अलग होता है, गैर बासमती अलग होता है। मैंने कहा गैर बासमती राइस में भी ढेर सारे चावल के नाम मिल जाएंगे, लेकिन एक ही जैसी गुणवत्ता रखेंगे, एक ही जैसा लगेगा देखने में। तो अब यहां पर समझिए, समरूप वस्तुओं का मतलब है कि एक जैसी वस्तुएं। तो जब Market में समरूप वस्तुएं होंगी तो सिंपल सी बात है कि Market में मोनोपोली स्थापित नहीं हो पाएगी।
मतलब तात्पर्य क्या है? तात्पर्य यह है मित्रों कि जब आप समरूप वस्तु की बातचीत करेंगे तो एक ही जैसी वस्तु में बहुत सारे लोग बेच रहे होंगे, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, मोनोपोली नहीं बन पाएगी। तो मोनोपोली में विभेदीकृत वस्तुएँ, विभेदीकृत वस्तुएँ मतलब एक वस्तु दूसरे से अलग होगी, एक वस्तु दूसरे से अलग होगी तो जो मोनोपोली Market होता है वहाँ पर समरूप वस्तुओं का उत्पादन नहीं किया जाता है, विभेदीकृत वस्तुओं का उत्पादन किया जाता है। ठीक है, तो ये आपका क्या हो गया, ये आपका सिंपल सा मैंने आपको बताने का प्रयास किया, बहुत आसान शब्दों में मैंने आपको बताने का प्रयास किया कि भाई मोनोपोली Market क्या होती है। आगे चलते हैं, दूसरा पढ़ते हैं। दूसरा है, दूसरा हम पढ़ेंगे, सिंपल सी बातचीत करेंगे, एक एकाधिकार हो चुका है, अब हम बातचीत करेंगे पूर्ण प्रतियोगिता की। पूर्ण प्रतियोगिता बाजार, perfect competition market, perfect competition market, पूर्ण प्रतियोगिता बाजार। चलो पूर्ण प्रतियोगिता बाजार के बारे में अगर हम आपसे बातचीत करें तो पूर्ण प्रतियोगिता बाजार क्या होता है भाई? देखो पूर्ण प्रतियोगिता बाजार बड़ा आसान है समझना, बहुत आसान है पूर्ण प्रतियोगिता बाजार को समझना। होता क्या है अगर हम आपसे बातचीत करें तो पूर्ण प्रतियोगिता बाजार के बारे में, तो आप कहेंगे एक ऐसा बाजार जहाँ पर बहुत सारे विक्रेता और बहुत सारे क्रेता होते हैं, उस बाजार को हम क्या कहते हैं, पूर्ण प्रतियोगिता बाजार कहते हैं। मतलब अब यहीं पर कहेंगे जो पूर्ण प्रतियोगिता बाजार होता है यहीं पर समरूप वस्तुओं का विक्रय किया जाता है। किसका? होमोजीनियस प्रोडक्ट्स का विक्रय किया जाता है, क्रय विक्रय किया जाता है। अब गेहूँ का Market देखिए, आप कहीं पर भी चले जाइए, अनाज का Market देखिए, अनाज का Market जो देखने को मिलेगा वो पूर्ण प्रतियोगिता बाजार का होगा। तो जब देखो पूर्ण प्रतियोगिता बाजार की स्थिति होती है तो इसमें जो विक्रेता या उत्पादक होता है वो मिनिमम लाभ पर, मिनिमम प्रॉफिट पर काम करता है। क्यों? अब आप सोचो, दस विक्रेता हैं गेहूँ के, A B C D E F, तीन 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 छह, चलो हम इसको छह कह देते हैं, छह ये विक्रेता है। कौन है? ये विक्रेता है। और ये किस चीज का विक्रय कर रहे हैं? ये समान वस्तु का विक्रय कर रहे हैं, सब गेहूँ बेच रहे हैं, सब के सब गेहूँ का क्या कर रहे हैं, विक्रय कर रहे हैं।
ठीक, अब ध्यान से देखना, और लोकेशन एक ही है लगभग लगभग। ऐसी स्थिति में सपोज करिए कि गेहूं की जो उत्पादन लागत आती है, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो आती है गेहूं की, गेहूं की कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आती है सपोज करिए बीस रुपया पर केजी, केजी का कीमत बताएं, क्विंटल का नहीं, बीस रुपए पर केजी गेहूं के उत्पादन की लागत आई। और सपोज, और ये हम आपको बता देते हैं कि जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन होता है इसमें प्रॉफिट सम्मिलित होता है। सपोज करिए मैं कहता हूं इसमें एक रुपए प्रॉफिट है, उन्नीस रुपए गेहूं की कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन और एक रुपए प्रॉफिट मतलब बीस रुपए कीमत होगी। अब ऐसी स्थिति में बीस रुपए सबकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आई, सब A B C D E F सब लोगों की यही कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आई। अब ऐसी स्थिति में आप सोचो, ए व्यक्ति सपोज करिए कि मैं तीस रुपए में गेहूं बेच दूं पर केजी, बिकेगा? Market में बी है, बी स्वाभाविक सी बात समझिए, ये सब जो है अपनी सेल को मैक्सिमम करने के लिए मिनिमम प्राइस रखेंगे। तो ये संभव है कि कोई इक्कीस रुपए रख दे, इक्कीस रुपए पर केजी, कोई बाईस रुपए रख दे, कोई फिर इक्कीस रुपए पचास पैसे रख दे, कोई बाईस रुपए पचास पैसे रख दे, ध्यान से समझना, और कोई सपोज करिए बाईस रुपए रख दे, ऐसे। तो अगर समरूप प्रोडक्ट, समरूप प्रोडक्ट होंगे तो आप देखेंगे सबसे ज्यादा जो विक्रय है वो सबसे कम कीमत पर बेचने वाला व्यक्ति करेगा, सबसे ज्यादा विक्रय, सबसे ज्यादा यही सामान बेचेगा। और जो सबसे ज्यादा विक्रय करेगा, क्वांटिटी जिसकी सबसे ज्यादा होगी, आप देखेंगे क्या होगा, सबसे ज्यादा प्रॉफिट भी उसी व्यक्ति का होगा। तो ऐसी स्थिति में क्या करेंगे, ये सब जो हैं एफ ई डी सी और ए, ये सब अपनी कीमत को कम करके प्रयास करेंगे कि इक्कीस रुपए बाईस रुपए इक्कीस रुपए के आसपास कर दें, इक्कीस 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 रुपए कर दें। तो प्राइस में बहुत डिफरेंशिएट या डिफरेंशिएशन देखने को नहीं मिलेगा, अंतर नहीं देखने को मिलेगा। तो एक ऐसा बाजार जहां पर लिखिएगा, एक ऐसा बाजार जहां पर, एक ऐसा बाजार जहां पर जहां पर बहुत सारे विक्रेता, बहुत सारे क्रेता होते हैं, एक ऐसा बाजार जहां पर बहुत सारे विक्रेता एवं बहुत सारे क्रेता होते हैं, पूर्ण प्रतियोगिता बाजार कहते हैं।
बाजार कहते हैं। इस बाजार में लगभग समरूप वस्तुओं का विक्रय, वस्तुओं का विक्रय किया जाता, वस्तुओं का विक्रय किया जाता है। और इस बाजार में, इस बाजार में विक्रेता न्यूनतम लाभ कमाता है, न्यूनतम लाभ कमाता है या प्राप्त कर पाता है, न्यूनतम लाभ प्राप्त कर पाता है। ठीक है, इतना हो जाए तो बताइएगा, फिर आगे चलेंगे। ठीक है, आगे चलें, इतना हो जाए तो बताइएगा। अगला बाजार का हम प्रकार पढ़ेंगे एकाधिकारात्मक प्रतियोगिता, मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन Market. एकाधिकारात्मक प्रतियोगिता बाजार। एक अगला बाजार का स्वरूप है, तीसरा है एकाधिकारात्मक प्रतियोगिता बाजार। एकाधिकारात्मक प्रतियोगिता बाजार, मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन Market. चलो देख लो ये क्या होता है, क्या पढ़ेंगे मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन Market के बारे में। चलो देखो मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन Market क्या होता है, ध्यान समझना। एक ऐसा बाजार जिसमें बहुत सारे विक्रेता और बहुत सारे क्रेता होते हैं, ध्यान समझना। कहेंगे सर मोनोपोली वो हो गया, परफेक्ट कंपटीशन हो गया, नहीं भैया, पूरा सुनते हैं। बीच में यही समस्या होती है, जब आप, आप आधा प्रश्न पढ़कर उत्तर करने का प्रयास करते हैं तो आप गलत करके आते हैं। तो मैंने कहा एक ऐसा बाजार जिसमें बहुत सारे विक्रेता और बहुत सारे क्रेता होते हैं, लेकिन विक्रेता लगभग क्या करते हैं, विभेदीकृत वस्तु का विक्रय करते हैं, उनके उत्पाद में थोड़ा अंतर होता है, और Market में अपनी पहुंच बढ़ाने के लिए विक्रेता ट्रेडमार्क, एडवर्टीजमेंट, विज्ञापन आदि का प्रयोग करता है। एग्जाम्पल से समझ में आएगा सब। Market में पेस्ट की कैटेगरी, पेस्ट जानते हैं, मंजन करने वाले, दंत मंजन, दंत मंजन आप देखिए जाके, दंत मंजन की कैटेगरी आपको ढेर सारा मिल जाएगा, लेकिन स्वाद में अंतर है कि नहीं? लाल दंत मंजन लेकर आइए, कोलगेट की अपनी खुद की 10 12 15 अलग अलग प्रोडक्ट आते हैं, पेप्सोडेंट का अपना अलग आता है, क्लोजअप का अपना अलग आता है, डाबर लाल दंत मंजन का अपना अलग आता है, मतलब ढेर सारा। आप समझिए यहां पर कहने का मतलब क्या है, एक एग्जाम्पल से मैं इसलिए बता रहा हूं, एग्जाम्पल याद हो जाएगा। एक ऐसा बाजार जिसमें बहुत सारे विक्रेता और बहुत सारे क्रेता होते हैं, लेकिन विक्रेताओं के उत्पाद एक दूसरे से थोड़ा क्या होते हैं, अलग होते हैं, भिन्न होते हैं, विभेदीकृत होते हैं, उनके स्वाद में अंतर हो सकता है। अब Market में आप समझ लीजिए, रेस्टोरेंट का Market आप देख लो, रेस्टोरेंट का Market, रेस्टोरेंट का Market देख लो। अब रेस्टोरेंट आप देखिए ना, चाहे जहां पर जाइए, सड़क के किनारे आपको ठेलों में कचौड़ी पूड़ी सब्जी खिलाते मिल जाएंगे। 3 स्टार से लेकर 5 स्टार 2 स्टार तक होटल मिल जाएंगे आपको, बहुत सारे। <coughs> लेकिन इनके प्रोडक्ट में क्या होगा, अलगाव होता है, भेद होता है। <coughs> किसी एक जगह रेस्टोरेंट में खाना खा के देखिए और वही खाना दूसरे रेस्टोरेंट में जाके देखिए, स्वाद में अंतर आ जाएगा। और ये सब क्या करते हैं, विज्ञापन करते हैं, खूब विज्ञापन करते हैं, चाहे मंजन का विज्ञापन हो चाहे रेस्टोरेंट का विज्ञापन हो, खूब विज्ञापन करेंगे। विज्ञापन से ये अपने लाभ को अधिकतम, अपनी सेल को अधिकतम करना चाहते हैं, ताकि ये लाभ अधिक से अधिक जनरेट कर सकें, लाभ अधिक से अधिक प्राप्त कर पाए। <clears throat> तो यहां पर हम क्या लिखेंगे, एक ऐसा बाजार जिसमें जिसमें बहुत से बहुत सारे विक्रेता एवं बहुत सारे क्रेता होते हैं, बहुत सारे क्रेता होते हैं। विक्रेता के उत्पाद में या विक्रेता के उत्पाद में या उत्पादों में एक दूसरे से थोड़ा अंतर होता है, एक दूसरे से थोड़ा अंतर, ब्रैकेट में स्वाद में अंतर हो सकता है, कुछ हो सकता है पैकेजिंग में अंतर हो, पैकेजिंग में अंतर हो, ठीक है, आदि अंतर हो सकता है।
हाँ, क्या एक ऐसा बाजार जिसमें बहुत सारे विक्रेता एवं बहुत सारे क्रेता होते हैं, विक्रेता के उत्पादों में एक दूसरे से थोड़ा अंतर हो सकता है, ठीक है। एकाधिकारात्मक प्रतियोगिता बाजार कहते हैं, एकाधिकारात्मक प्रतियोगिता बाजार कहते हैं, प्रतियोगिता बाजार कहते हैं। एकाधिकारात्मक प्रतियोगिता बाजार कहते हैं। ये सेल अपनी मैक्सिमम कैसे करेंगे, तो विज्ञापन से। ये क्या करेंगे, ट्रेडमार्क लेंगे, जैसे होता नहीं ब्रांडाइजेशन करने का प्रयास करेंगे, तो ये ट्रेडमार्क लेंगे, ठीक है, ब्रांडाइजेशन करेंगे, ब्रांडाइजेशन करेंगे, ठीक है, एडवर्टीजमेंट करेंगे, विज्ञापन करेंगे आदि के सहायता से अपनी सेल को, अपनी, अपने विक्रय को अधिक से अधिक करने का प्रयास करेंगे। एकाधिकारात्मक बाजार होता है, ठीक है, समझ आया। एक अगला Market होता है, उसे हम अल्पाधिकारी बाजार कहते हैं। क्या कहते हैं, अगला Market है अल्पाधिकारी बाजार, ऑलिगोपोली Market, अल्पाधिकारी बाजार, ऑलिगोपोली Market. ऑलिगोपोली Market क्या होता है आप समझो। ऑलिगोपोली Market क्या होता है, ऑलिगोपोली Market के बारे में कहें तो एक ऐसा बाजार जिसमें कुछ विक्रेता होते हैं, विक्रेताओं की संख्या दो से दस हो सकती है और क्रेता बहुत सारे होते हैं, बहुत सारे क्रेता। उस बाजार को हम क्या कहते हैं, हम उसको अल्पाधिकारी बाजार कहते हैं। एग्जाम्पल, कार बनाने वाली कंपनियां, ऑटोमोबाइल। दूसरा मोबाइल फोन, मोबाइल बनाने वाली कंपनी। देखो एयरलाइन, एयरलाइंस की सर्विसेज प्रोवाइड करने वाली कंपनी, आप गिन लो, भारत में ही गिन लो कितनी है ऑटोमोबाइल कार बनाने वाली कंपनियां कितनी है, काउंट कर लो, दो चार पांच दस मिलेंगे, बहुत मिलेंगे तो वैश्विक स्तर पर बीस पचास कर लो, इससे ज्यादा नहीं मिलेंगी आपको। तो एक ऐसा बाजार जिसमें विक्रेता कम होते हैं, कुछ होते हैं, विक्रेता दो से दस होते हैं और क्रेता बहुत सारे हैं। अब आप सोच लो ना, कार खरीदने के लिए जॉब लगने के बाद आप खुद प्रयास करते हैं कार खरीदने का, मोबाइल हर व्यक्ति के पास है, आप देखिए विक्रेता बहुत सारे, मोबाइल बनाने वाली कंपनियां कितनी है, ऊपर लेवल टॉप लेवल पर नाम में मत जाइए, कंपनियों की बातचीत करें जो मैन्युफैक्चरिंग करती हैं, जिनका ब्रांड, जैसे एप्पल का फोन बनाने वाली कंपनी तो एप्पल, इसी तरीके से मोटोरोला का फोन बनाने वाली कंपनी मोटोरोला, नोकिया का फोन बनाने वाली कंपनी नोकिया। कंपनियों की संख्या, मैन्युफैक्चरर की संख्या अल्प, कम, कुछ होती है। कुछ का मतलब दो से दस भी क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। तो लिखिएगा एक ऐसा बाजार जिसमें, ऐसा बाजार जिसमें विक्रेताओं की संख्या, विक्रेताओं की संख्या, संख्या दो से दस होती है या कुछ होती है, या कुछ होती है, अल्पाधिकारी बाजार कहते हैं। आप एयरलाइंस को देख लीजिए, कितने लोग एयर बसेस की सर्विस प्रोवाइड करते हैं। ये बाजार के प्रमुख प्रकार हैं। जब आप सामान्य जानकारी के दृष्टिकोण से पढ़ते हैं तो इतने बाजार के प्रकार सफिशिएंट है। प्रश्न अल्पाधिकारी बाजार से पूछा जा सकता है, परफेक्ट कंपटीशन से, डेफिनेशन से ही क्वेश्चन बन जाएगा। एक ऐसा बाजार जिसमें बहुत सारे क्रेता बहुत सारे विक्रेता होते हैं उसे क्या कहते हैं? चार ऑप्शन। मोनोपोली Market का एक एग्जांपल पूछ लेगा कि आप निम्नलिखित में से कौन मोनोपोली Market का उदाहरण है। अल्पाधिकारी बाजार का एक एग्जांपल पूछ लेगा, अल्पाधिकारी बाजार के बारे में एक प्रश्न पूछ लेगा। तो प्रश्न कुछ भी हो सकता है। वस्तुएं, मोनोपोली Market में वस्तुएं समरूप बिकेंगी, लगभग समरूप बिकेंगी। बाकी सब Market में, इस वाले Market में भी लगभग लगभग समरूप वस्तुएं बिकेंगी, लेकिन थोड़ा सा क्या होगा, फंक्शनल चेंजमेंट देखने को मिलेगा। बाकी आपको पता है मोनोपोली में विभेदीकरण जरूरी है, डिफरेंशिएशन जरूरी है, विभेदीकृत वस्तुएं मोनोपोली में बिकेंगी। और यहां पर भी समरूप वस्तुएं होती हैं, लेकिन क्या होता है, लेकिन आप जानते हैं कि स्वाद में परिवर्तन हो सकता है, कुछ देखने को मिल जाए, स्वाद अलग अलग मिल जाए, है ना, पैकेजिंग अलग मिल जाए। अब आप देखिए पेप्सोडेंट का पैकेजिंग अलग अलग होता है, कोलगेट का पैकेजिंग अलग होता है, डाबर लाल दंत मंजन का पैकेजिंग अलग होता है, पतंजलि का पैकेजिंग अलग होता है, पैकेजिंग अलग अलग दिख सकती है। तो ये सब Market के स्वरूप थे, ठीक है। तो Market आज की क्लास में हमने देखा, आशा करते हैं समझ में आया होगा चीजें। तो आज के सेशन को हम यहीं पर रोकते हैं, मिलेंगे अगली क्लास में। सबको धन्यवाद, आभार, thank you so much.